सो, यहाँ पर मैंने I T I का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया एंड आज हमको काफ़ी अच्छी तेजी इस स्टॉक के अंदर देखने को मिली। तो क्या इमीडिएटली हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, किस लेवल के आसपास आप इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हो, क्या टारगेट लेवल हो सकते हैं, सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी जितनी भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी सोल्व होने वाली, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार बड़े मैं मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ। बड़े टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं कि अभी बड़े टाइम फ्रेम पर इसमें क्या चल रहा है। देखो एक एक चीज़ आपको समझना, पेनी स्टॉक से थोड़ा अच्छा स्टॉक ये बनता हुआ नजर आ रहा है। धीरे धीरे जो है प्राइस इसकी ऊपर की तरफ निकलती जा रही है, ठीक है। हमेशा इसकी जो प्राइस स्लो एंड स्टेडी निकलती है। अभी दो हज़ार बीस के बाद से एक शानदार तेजी हुई थी, फिर गिरावट हुई, फिर से शानदार तेजी हुई, फिर से गिरावट हुई। यानी कि ये एक चीज़ समझना है इसमें कि काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन करती है और उसके बाद अचानक से इसमें बड़ी तेजी अचानक से हमको देखने को मिलती है और हैवी वॉल्यूम के साथ हमेशा तेजी होती है। अभी रिसेंटली देखेंगे तो काफ़ी अच्छे वॉल्यूम के साथ फिर से तेजी होती हुई नजर आ रही है, ठीक है। जब भी इसमें तेजी होती है अच्छे वॉल्यूम के साथ तो तीन से चार महीने तक ये कंटिन्यू रहती है। जैसे इससे पहले यहाँ पर भी देखोगे तीन से चार महीने कंटिन्यू तेजी हुई, उसके बाद काफ़ी टाइम से एक साइडवेज ही स्टॉक दिख रहा है, ठीक है। अभी रिसेंटली देखोगे हैवी वॉल्यूम के साथ फिर से एक शानदार तेजी होती हुई नजर आ रही है, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। वीकली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो पिछले दो तीन तीन चार हफ्तों से देखो एक महीने से एक शानदार तेजी हमको देखने को मिल रही है। बीच में दो हफ्तों में शानदार तेजी हुई, दो हफ्तों में बीच में इसने होल्ड किया है, ठीक है। चलिए अभी मैं लगा लेता हूँ डेली टाइम फ्रेम का चार्ट, वहाँ से हम सारा एनालिसिस करेंगे और देखने की कोशिश करेंगे कि हम किस तरीके से इसको ट्रेड कर सकते हैं, कहाँ पर entry point, stop loss, target हो सकता है, सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप लोगों के लिए मैंने फ्री टेलीग्राम चैनल बना रखा है जहां पर निफ्टी बैंक निफ्टी से रिलेटेड कोई भी क्यूरी होती है, कोई भी लेवल्स होते हैं, मैं आप लोगों के साथ वहां पर शेयर करता हूं। इसके अलावा कोई भी स्टॉक से रिलेटेड कोई भी अपडेट होता है मैं आप लोगों के साथ टेलीग्राम चैनल के अंदर शेयर करता हूँ। और भी कोई ब्रेकआउट स्टॉक होता है प्राइस एक्शन रिलेटेड से ट्रेडिंग चार्ट में आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। बहुत सारा कंटेंट आपको वहाँ पर फ्री में प्रोवाइड करता हूँ, तो लिंक उसकी डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की, तो टेलीग्राम चैनल अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो वहाँ पर ज्वाइन कर लो, उसका बहुत सारे अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए अभी चार्ट पे आते हैं, अभी देख लेते हैं नेक्स्ट हम इसको किस तरीके से प्लान कर सकते हैं। देखो अभी रिसेंट का आपको प्राइस एक्शन समझना है, रिसेंट पे हो क्या रहा है, ठीक है। इस लेवल से अगर आप देखोगे तो प्राइस एक टॉप लेवल से, इस लेवल से देखोगे तो प्राइस एक रेंज के बीच में लो लो बनाती जा रही है, ठीक है। यानी कि इसमें थोड़ा सा आ, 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 कुछ समय से इसमें डाउन ट्रेंड चल रहा है। फ्रॉम दो हज़ार बीस से अगर स्टॉक को देखोगे तो डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है, ठीक है। अभी रिसेंटली अगर आप देखोगे तो कुछ हैवी वॉल्यूम के साथ यहाँ पर एक्टिविटी होती हुई नजर आ रही है एंड यहाँ पर अभी बड़ी पार्टी जो है मार्केट को ऊपर की तरफ लेते जा रही है, ठीक है। बड़ी पार्टी जो भी है, जो भी इसको बाय करती है बड़ी क्वांटिटी में, वो लोग चाहते हैं कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाए, इसकी वजह से ये स्टॉक जो है कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ मोमेंटम करता जा रहा है। तो हम इसको किस तरीके से प्लान करेंगे, हम सिर्फ रिसेंट पे ही प्लान करेंगे। रिसेंट को आप देखोगे ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं रखेंगे, मिनिमम से मिनिमम स्टॉप लॉस रखेंगे एंड टारगेट लेवल काफ़ी अच्छे हो सकते हैं, ठीक है। तो अभी आपको यहाँ से समझना है कि इस लेवल से क्या हुआ। यहाँ पर देख सकते हो प्राइस कंटिन्यूसली यहाँ से देख सकते हो एक डाउन ट्रेंड के अंदर चल रही थी। ये प्राइस ने जब लो लगाया इक्यासी के अस्सी के आसपास जब प्राइस ने लो लगाया फिर से बाउंस किया, उसके बाद दोबारा प्राइस अस्सी के पास नहीं आई, उसी से इस पर डबल बॉटम बनाकर एक शानदार सपोर्ट लेकर एक शानदार हैवी वॉल्यूम के साथ ऊपर की तरफ निकलते हुए नजर आ रही है, ठीक है। इसके अंदर एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जब भी बड़ी पार्टी इन्वॉल्व होती है तभी उसी दिन हमको मोमेंटम देखने को मिलता है। अदरवाइज नॉर्मल डेज में अंदर देखें तो छोटी रेंज के बीच में साइडवेज ये स्टॉक ट्रेड करता रहता है एंड छोटी छोटी कैंडल के साथ इसमें गिरावट होती है और बड़ी कैंडल के साथ एक ही दिन में शानदार तेजी हो जाती है, ठीक है।
तो यहाँ पर अगर आप इसमें फ्रेश बाइंग करना चाहते हो, आपको समझना, देखो आज इतनी शानदार तेजी हुई है तो एक दो दिन या फिर चार पाँच दिन अब यहाँ पर प्राइस वेट कर सकती है, उसके बाद फिर से एक शानदार तेजी इसमें हो सकती है, ठीक है। तो आप किस लेवल पर इसमें बाय कर सकते हो, आप चाहो तो टॉप लेवल के आसपास भी बाय कर सकते हो, अगर आपकी इच्छा है यहाँ पर बाय करने की तो डेफिनेटली इस लेवल के आसपास आप इसमें बाय कर सकते हो इस लेवल के आसपास। लेकिन आपका जो स्टॉप लॉस कहाँ पर होगा वो नॉर्मल फिक्स डिसाइड है, स्टॉप लॉस यहीं पर होगा, ठीक है। किसी भी प्राइस रेंज के आसपास बाय करो, चाहे आप सौ के आसपास बाय करो या फिर हो सकता है एक सौ दस, एक सौ पंद्रह के आसपास कहीं पर भी बाय करो, स्टॉप लॉस आपका यहीं पर होने वाला है। जो भी लास्ट स्विंग लो बन रहा है, as a swing trader, as a long term trader भी आप कह सकते हो, लॉन्ग टर्म में भी बाय करना चाहते हो कुछ समय के लिए, साल भर हो गया या फिर कुछ महीनों के लिए भी अगर इसको बाय करके होल्ड करके रखना चाहते हो तो स्टॉप लॉस सिंपली आपका इसी के नीचे होगा, पचानवे के नीचे। इससे बड़ा स्टॉप लॉस नहीं होना चाहिए, पचानवे मैक्सिमम स्टॉप लॉस हो सकता है, इससे बड़ा स्टॉप लॉस नहीं हो सकता है। एंड इसके अलावा जो टारगेट लेवल की बात करूँ तो डेफिनेटली टारगेट लेवल कहाँ कहाँ तक हो सकते हैं, कौन से कौन से लेवल से वो मार्क कर देता हूँ, ठीक है। एक लेवल है हमको देखने को मिल रहा है अभी रिसेंटली एक सौ बीस का लेवल, ठीक है। एक सौ बीस का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, एक सौ बीस हो गया, एक सौ बाईस हो गया, ये फर्स्ट लेवल है। एंड ये लेवल अगर क्रॉस करती है प्राइस तो फिर नेक्स्ट टारगेट आपका हो जाएगा एक सौ एक सौ चालीस का लेवल, ठीक है। नेक्स्ट टारगेट आपका एक सौ चालीस के आसपास हो जाएगा, ठीक है। इन दो लेवल्स के ऊपर एक बार फोकस करना, अगर ये दो टारगेट हिट होते हैं तो उसके बाद और भी प्राइस ऊपर की तरफ निकलती जाएगी, आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाना है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या दोस्तों कि यहाँ पर जो है प्राइस जो अभी थोड़ी सी रेंज के बीच में बाहर निकल कर थोड़ा सा अप, अप ट्रेंड इसमें होता, अप ट्रेंड स्टार्ट होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर प्राइस ने नीचे में डबल बॉटम यहाँ पर बनाते हुए प्राइस ऊपर की तरफ निकल रही है, ठीक है। यहाँ पर डबल बॉटम बनाया, उसके बाद ऊपर की तरफ निकल रही है, हैवी वॉल्यूम है तो ब्रेकआउट होगा तो स्पीड में प्राइस जो ऊपर की तरफ निकलेगी, कम समय में जो ज़्यादा अच्छी तेजी इसके अंदर देखने को मिल सकती है। लेकिन ध्यान रखना है कि इतना अच्छा फंडामेंटली पता नहीं, इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग है नहीं है, तो वो चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और क्वांटिटी उतनी लेनी है कि ज़्यादा इसमें बड़ा लॉस नहीं हो, ठीक है। क्वांटिटी कंट्रोल में करके तो यहाँ पर आपको प्लान करना। नेक्स्ट मेजर टारगेट आपका वन फिफ्टी तक हो सकता है। वन फिफ्टी अगर लेवल ब्रेक होगा तो उसके बाद बड़ी तेजी वन फिफ्टी के ऊपर हमको बड़ी तेजी इसमें देखने को मिल सकती है। फिर प्राइस जो है अपने ऑल टाइम हाई के पास भी जा सकती है। वन फिफ्टी के बाद नेक्स्ट टारगेट होगा वन सिक्सटी सिक्स का, इसका जो नेक्स्ट मेजर हाई लेवल है वो आपका मैक्सिमम टारगेट हो सकता है वन सिक्सटी सिक्स के आसपास, ठीक है। ये आप तीन से चार टारगेट लेवल में आपको बता चुका हूँ। एंड वॉल्यूम अच्छा दिख रहा है अभी रिसेंटली, तो डेफिनेटली बड़ी पार्टी इन्वॉल्व है तो जल्दी से टारगेट हमारे हिट हो सकते हैं, ठीक है। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जल्दी से जाकर ज्वाइन करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।